आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। 2001 में ये मूवी आई थी गोविंदा की, बट आज 23 साल बाद भी ये कोट रिलेटेबल लगता है। डिलॉइटे के एक सर्वे के हिसाब से 50% से ज्यादा Millennials और Gen Z paycheck to paycheck जी रहे हैं, यानी कि कोई सेविंग्स नहीं हो रही। नेचुरली इससे फाइनेंशियल स्ट्रेस होता है। अब सेविंग्स ना होने का कारण हमारी आदतें भी हो सकती हैं। हमारी जनरेशन के स्ट्रगल्स हमारी पेरेंट्स की जनरेशन से अलग हैं। तो इस एपिसोड में हम देखेंगे पाँच ऐसे Modern Money Traps जो आजकल यंग जनरेशन को POOR बना रहे हैं और हम कैसे इन ट्रैप्स से बच सकते हैं और लॉन्ग टर्म में वेल्थ भी क्रिएट कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूँ मुकुल मलिक और आप देख रहे हैं the asset yogi show. Video शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि हमारी ऐप आने वाली है। मेरा और मेरी टीम का ऐसा मानना है कि इस ऐप से इन्वेस्टिंग काफी सिंपल हो जाएगी। ऐप के लिए आप साइन अप कर सकते हैं for discounts and early access. Link नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए, यहाँ पे हमारा पहला मनी ट्रैप आ जाता है आजकल का कंज्यूमरिज्म। अब जितनी भी कंपनीज हैं, ऑब्वियसली ब्रांड्स हैं, उनका काम है हमें लुभाना, नया-नया सामान प्रोड्यूस करना, और उसके साथ-साथ हमारा क्रिएट हो जाता है फोमो, यानी कि fear of missing out. Social media पे हम इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं या फिर सेलिब्रिटीज को देखते हैं या फिर अपने फ्रेंड्स को भी देखते हैं कि उनका लाइफस्टाइल कैसा है, उसको हम कॉपी करने की कोशिश करते हैं। अगर हर कोई आईफोन खरीद रहा है तो हमें भी आईफोन चाहिए। फास्ट फैशन में अगर लोग जा रहे हैं, जैसे कि लोग ज़ारा में जाते हैं, एच एंड एम में जाते हैं, नए-नए उनको कपड़े खरीदने हैं, लोगों को नए-नए महंगे-महंगे स्नीकर्स खरीदने हैं, तो ये सब क्या है? ये कंज्यूमरिज्म है। अब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि हमें ये कुछ भी काम नहीं करने चाहिए, यानी कि या फिर हमें फोन नहीं खरीदना चाहिए या फिर हमें कुछ भी कपड़े नहीं खरीदने चाहिए, लेकिन point is we should not give in to consumerism. अब इन सारी चीजों को हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, ऑफकोर्स ये सारी लर्निंग्स भी हम एंड में देखेंगे। इसके साथ-साथ बहुत सारे डिस्काउंट्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। जोमैटो और स्विगी हमारे पीछे पड़े हुए हैं कि हमें बहुत सारा खाना खाना चाहिए। ऑब्वियसली उस डिस्काउंट को लेने के चक्कर में हम अपना कोलेस्ट्रॉल और शुगर लेवल भी कहीं ना कहीं बढ़ा रहे हैं। सिमिलरली फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, दुनिया भर की सेल्स लगती हैं, तो क्या हमें जब भी सेल लगे बहुत सारा सामान खरीद लेना चाहिए? शायद नहीं। अब यहां पे हमारा सेकंड मनी ट्रैप आ जाता है, स्पेंडिंग विदाउट Budgeting, यानी कि हम बिना कोई भी बजट बनाए हुए कोई भी सामान खरीदने की या तो चाहत रखते हैं या फिर एक्चुअली उसको खरीद भी लेते हैं। यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल भी लेके चल सकते हैं। अब बहुत लोगों को अच्छे-अच्छे फोन्स खरीदने हैं, एक लाख रुपए का फोन खरीदना चाहता है कोई, लेकिन सैलरी खाली पचास हजार रुपए है, तो क्या उसको वो फोन खरीदना चाहिए? शायद नहीं। इनकम पचास हजार रुपए है, गाड़ी खरीदना चाहते हैं हम दस लाख रुपए की, क्या वो हमारे बजट में आती है? शायद इसके बारे में हमने सोचा ही नहीं। क्या हमने कोई बजट बनाया ये सारे सामान खरीदने के लिए? अब देखिए, जब भी हम कोई सामान खरीदें तो उसके लिए हमें अपनी इनकम को असेस करना जरूरी है, हमारे बाकी के कितने खर्चे होते हैं। अब हमें अपना रेंट भी भरना है, ग्रोसरीज भी लेके आनी है, इंटरनेट, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, सारे बिल्स भी भरने हैं। क्या हमने उनके सारे बजट्स असाइड कर लिए, उसके बाद हमने इस खर्चे के लिए प्लान किया? शायद इस तरीके की Budgeting हम मिस कर रहे हैं। कैसे ये हमें Budgeting करनी चाहिए, इसके बारे में भी अभी हम जल्द ही बात करेंगे ऑफकोर्स। तीसरा बड़ा मनी ट्रैप, एक्सेसिव credit. अब देखिए, अगर हम अपने पेरेंट्स की जनरेशन को देखें तो वो लोग लोन या फिर credit कब लेते थे?
घर खरीदने के लिए, गाड़ी खरीदने के लिए, मे बी किसी की शादी करने के लिए या फिर हायर एजुकेशन बच्चों की, उसके लिए लोन लेते थे। वो सारे अर्जेंट रिक्वायरमेंट्स में आ जाते थे। लेकिन आज की डेट में अगर हम देखें तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से लेके कपड़ों तक, जीन्स तक सब कुछ credit पे बिक रहा है। तो क्या ये हमें credit लेना चाहिए? नो कॉस्ट ईएमआई आ चुकी है, बाय now पे लेटर जैसी स्कीम्स आ चुकी हैं जिसके अंदर इंटरेस्ट इतना ज्यादा चार्ज होता है। इसके कारण हम लोग डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। credit कार्ड पे हम लोग लोगों के साथ मैचअप करने के लिए सामान तो खरीद लेते हैं, लेकिन फिर हम ये भूल जाते हैं कि वो पैसे हमें वापस भी करने हैं। एक बार गलती से हमारा डिफॉल्ट हो जाए, उस डिफॉल्ट के ऊपर इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाता है, वो पेमेंट्स हमारी बढ़ती चली जाती हैं। एक पेमेंट को करने के लिए हम दूसरा credit या फिर दूसरा लोन उठा लेते हैं। इस तरीके से हम डेट ट्रैप में फंस जाते हैं, उससे निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस एक्सेसिव credit को हमें ऑब्वियसली नो कहना पड़ेगा। कैसे कहना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात करते हैं। चौथा बड़ा मनी ट्रैप आ जाता है considering parents money as own money. ध्यान से समझिएगा यहां पे मैं क्या कहना चाहता हूं। देखिए, हमारी पेरेंट्स की जनरेशन में उन्होंने काफी सारे स्ट्रगल्स देखे, कुछ स्कैम्स भी देखे। उन्होंने स्टॉक मार्केट स्कैम देखा, जैसे कि हर्षद मेहता स्कैम हुआ, फिर केतन पारेख स्कैम हुआ। स्टॉक मार्केट्स में भले ही उन्होंने ज्यादा investing नहीं करी, लेकिन उन्होंने अपना घर बनाया, साथ में उन्होंने अपनी गाड़ी भी खरीदी, उन्होंने सेविंग्स भी करी, उन्होंने शादियां भी करी अपने बच्चों की, साथ में उन्होंने हायर एजुकेशन भी दी उन लोगों को। तो इन सारे स्ट्रगल्स के चलते उनका कुछ ना कुछ financial discipline बना। तो ऑब्वियसली हम कुछ ना कुछ अपनी पेरेंट्स की जनरेशन से भी सीख सकते हैं और उनके पैसों को हमें अपना पैसा नहीं समझना चाहिए, टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। ऑफ कोर्स इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स हैं। एडवांटेज इसकी ये हो सकती है कि अगर हमारे पेरेंट्स ने ऑलरेडी हमारे लिए घर बना दिया है, उनके पास सेविंग्स हैं, तो एक तरीके से हमारे पास फॉल बैक ऑप्शन हो जाता है। हम कुछ रिस्क ले सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप ट्राई कर सकते हैं, कोई एक नया प्रोजेक्ट ट्राई कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ बहुत बड़ी डिसएडवांटेज भी है। अगर हम अपना कोई प्रोजेक्ट भी ट्राई नहीं कर रहे हैं, कोई एंटरप्रेन्योरशिप भी ट्राई नहीं कर रहे हैं, साथ में सेविंग्स भी नहीं कर रहे हैं, हम सारा पैसा खर्चा कर रहे हैं, हम फॉरेन वेकेशन पे जा रहे हैं, हम अपने नए नए कपड़े खरीद रहे हैं, गैजेट्स खरीद रहे हैं, सेविंग्स जीरो हो रही हैं अगर हमारी, तो उससे क्या होगा, एक्चुअली हमारा financial discipline खराब हो रहा है। पहला तो हमें बहुत ज्यादा खर्चा करने की आदत पड़ रही है। दूसरा, जो ये हम अपना लाइफस्टाइल बढ़ा रहे हैं इतना ज्यादा खर्चा करके, ये शायद हम फ्यूचर में उतना सस्टेन नहीं कर पाएंगे। फ्यूचर में हमारी लाइबिलिटीज भी बढ़ जाती हैं। अगर हमारी शादी हो जाती है, फ्यूचर में बच्चे हो जाते हैं, तो उनको भी क्या हम इतना अच्छा लाइफस्टाइल दे पाएंगे जो हम आज अपने लिए ले रहे हैं? सो द पॉइंट इज, ये जितना भी हम खर्चा कर रहे हैं क्या वो सस्टेनेबल है और क्या हमें अपने पेरेंट्स के पैसे को अपना ही पैसा समझना चाहिए? ये मेरा आपसे क्वेश्चन है, जरूर इसका आंसर कीजिए। पांचवां बड़ा money trap, ignoring personal finance and investing. अब देखिए, जैसे ये Personal finance और investing की बात आती है, जनरली लोग क्विक मनी बनाने की कोशिश करते हैं। लोग क्रिप्टो करेंसीज के अंदर Invest कर देते हैं investing के नाम पे, पेनी Stocks में Invest कर देते हैं कि जल्दी शायद पैसा बनेगा, लोग ट्रेडिंग और investing में ठीक से फर्क नहीं समझते हैं। जैसे ही स्टॉक मार्केट की बात आती है, ट्रेडिंग सबसे पहले दिमाग में आता है, टेक्निकल चार्ट्स की लोग बात करना शुरू कर देते हैं। लेकिन investing में एक्चुअली ज्यादा प्रोबेबिलिटी होती है पैसा बनने की। ट्रेडिंग में आप कोई भी डेटा उठा के देख लीजिए, इंडिया का उठा के देख लीजिए, वर्ल्ड ओवर डेटा उठा के देख लीजिए, 90% लोग पैसा लूज ही करते हैं, चाहे वो Stocks में डायरेक्टली ट्रेड कर रहे हैं या फिर उनके फ्यूचर्स और ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हैं, ज्यादातर लोग पैसा गंवाते ही हैं। लेकिन आप देखेंगे ज्यादातर लोग पैसा जो पैसिव investing करते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं या फिर एक्टिव investing भी करते हैं स्टॉक मार्केट्स में, प्रोबेबिलिटी वहां पे लॉन्ग टर्म में पैसा बनाने की बहुत हाई होती है। तो हमें ये प्रोबेबिलिटी पे ज्यादा ध्यान देना है बजाय इसके कि हमें क्विक रिच स्कीम्स में इन्वेस्ट करें। फिर personal finance यहां पे हमारा खत्म नहीं हो जाता है, इसके अलावा भी बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, जैसे कि loan management. हमें हाई इंटरेस्ट लोन्स नहीं लेने चाहिए, क्रेडिट कार्ड पे डिफॉल्ट कभी नहीं मारना चाहिए, इतना ज्यादा वहां पे इंटरेस्ट रेट लग जाता है। टैक्सेस हमें पता होने चाहिए कि हम अपने टैक्सेस मैक्सिमम कैसे ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, हमें अपनी सेविंग्स कैसे मैक्सिमाइज करनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट्स कैसे मैक्सिमाइज करनी चाहिए, जो रिटर्न्स उनसे मिलेंगे वो कैसे मैक्सिमाइज हो सकते हैं। ऑफ कोर्स इस सब के लिए लर्निंग लगेगी। चलिए अब बात करते हैं कि इन सारे मनी ट्रैप से आखिर हम बच कैसे सकते हैं। इसमें पहला पॉइंट है कि हमें नीड्स और वांट्स में फर्क समझना बहुत जरूरी है। नीड्स मतलब हमारी जो जरूरतें हैं, जो हमें करने ही करने हैं खर्चे। जैसे कि अगर हम एक मकान में रहते हैं तो उसका रेंट हमें भरना ही भरना है, लेकिन अब वो मकान हमारी खाली जरूरत के हिसाब से होना चाहिए। अगर हम बहुत बड़े घर में रहना चाहते हैं तो वो एक्चुअली हमारे वांट में चला जाएगा। इसीलिए जो हमारी बिल्कुल जरूरतें हैं उसे हम नीड्स के अंदर डालेंगे। ऑब्वियसली ये हमें अपने हिसाब से देखना है कि क्या-क्या कैटेगराइज हम नीड्स के अंदर करना चाहते हैं। अब रेंट उसमें से एक हो सकता है, ग्रोसरीज हमें खरीदनी ही खरीदनी है, वो हमारी नीड हो जाएगी। फिर साथ में इंटरनेट का बिल, पानी का बिल, इलेक्ट्रिसिटी का बिल, तो ये जितने भी हमारे खर्चे हैं वो हमारे नीड्स में चले जाते हैं। या फिर बच्चों के स्कूल की फीस, ये सब भी नीड्स का पार्ट है। फिर आ जाता है हमारा वांट्स। वांट्स होती हैं एक्चुअली हमारी चाहतें, जो हमारी इतनी जरूरत तो नहीं है लेकिन हम चाहते हैं वो काम करना। जैसे कि हम एक अच्छा फोन खरीदना चाहते हैं, हम फॉरेन वेकेशन पे जाना चाहते हैं, या फिर हम एक अच्छी गाड़ी खरीदना चाहते हैं। ये सारी एक्चुअली हमारी वांट्स में आ जाती हैं। तो एक बार हमने इन नीड्स और वांट्स में कैटेगराइज कर लिया, तब हम अच्छे से उन खर्चों को प्लान कर सकते हैं। ये प्लानिंग हम कैसे कर सकते हैं, यहां पे आ जाता है हमारा सेकंड पॉइंट। यहां पे हम 50-30-20 rule फॉलो कर सकते हैं। इनफैक्ट इसके बारे में मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस और एपिसोड्स में बात भी की है। 50-30-20 rule इनफैक्ट हम दोबारा से समराइज भी कर लेते हैं। तो अगर हमारी मान लीजिए टोटल इनकम 100 रुपीज है, उसमें से हम 50% यानी कि 50 रुपीज नीड्स के लिए एलोकेट कर सकते हैं, 30% हम अपना वांट्स के लिए एलोकेट कर सकते हैं, फिर बाकी का जो 20% बचा वो हमें डेफिनेटली सेव करना चाहिए और उस पैसे को इन्वेस्ट करना चाहिए फ्यूचर के लिए, जिससे कि आज जो हमारा अच्छा लाइफस्टाइल चल रहा है इन सारे बजट्स के हिसाब से वो हम फ्यूचर में भी कैरी फॉरवर्ड कर पाएं। So the overall point is कि that we have to take our money seriously. In fact India में तो हम इसको लक्ष्मी कहते हैं, हमें इसकी रिस्पेक्ट करनी बहुत जरूरी है।
तीसरा पॉइंट, अपस्किल करना बहुत जरूरी है हमें, यानी कि अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं उसमें हम अपना बेस्ट कर पाएं। हमें जो भी बेस्ट स्किल्स चाहिए, जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ गई है, लेटेस्ट स्किल्स आ रहे हैं, वो सारे सीखने, अपने आप को अपग्रेड करना बहुत जरूरी हो जाता है। यहाँ पे वॉरेन बफेट का कहना है कि we are our best investment, यानी कि अगर हम अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं तो उसके हमें सबसे ज्यादा रिटर्न्स देखने के लिए मिलते हैं। सबसे ज्यादा यानी कि इनफाइनाइट रिटर्न्स भी यहाँ पे हो सकते हैं। अगर हमने मान लीजिए एक यूट्यूब वीडियो देख के कुछ ना कुछ स्किल्स एक्वायर कर लिए और उससे हमने जो भी रिटर्न्स बनाए, एक्चुअली इन्वेस्टमेंट तो उसमें हमारी कुछ भी नहीं हुई, तो इनफाइनाइट रिटर्न्स भी हो सकते हैं। चौथा point, good debt versus bad debt, यानी कि हमें यह पता होना चाहिए कि किस चीज के लिए हमें लोन लेना चाहिए या फिर किस चीज के लिए नहीं लेना चाहिए। गुड डेट के क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं? जो भी हमारी अर्जेंट रिक्वायरमेंट्स हैं या फिर नीड्स हैं, उनके लिए अगर हमें लोन लेना पड़ रहा है तो वो गुड डेट हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें अपने काम पे डेली जाना है और जल्दी पहुंचना है तो गाड़ी उसमें एक अच्छी हेल्प कर सकती है, कोई भी व्हीकल हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है। सो अपने घर या फिर गाड़ी, अपने व्हीकल के लिए लोन लेना पड़ रहा है तो वो गुड डेट की कैटेगरी में हो सकता है। But at the same time अगर हम ये चाहें कि हमें बहुत बड़ी गाड़ी चाहिए और वो शायद हमारे बजट के बाहर भी जा रही है, तो वो हमारी वांट की कैटेगरी में हो जाएगा। और अगर हम अपने वांट के लिए डेट लेंगे तो वो बैड डेट हो सकता है। सिमिलरली अगर हम अपनी लग्जरीज को फंड करना चाहते हैं वो भी डेट से, तो वो बैड डेट की कैटेगरी में आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, फॉरेन वेकेशन पे अगर हम जाते हैं, एक्सपेंसिव फोन कोई खरीदना चाहते हैं और ये सब हम क्रेडिट पे ले रहे हैं, तो ये बैड डेट की कैटेगरी में आ जाता है। तो यहां पे गुड डेट हम ले सकते हैं और बैड डेट को हमें डेफिनेटली अवॉइड करना चाहिए। Fifth point, buy luxuries if you can pay upfront, यानी कि अगर हम कोई लग्जरी को अपफ्रंट नहीं खरीद सकते हैं, पूरे पैसे दे के नहीं खरीद सकते हैं, तो वो हमें शायद खरीदनी ही नहीं चाहिए। उसके लिए हमें फिर डेट ऑब्वियसली नहीं लेना पड़ेगा। यानी कि अगर हम कोई एक एक्सपेंसिव क्लोथ या फिर फॉरेन वेकेशन के लिए पैसा नहीं निकाल सकते हैं तो वो हमें शायद खरीदनी ही नहीं चाहिए। जब हम उसको अफोर्ड कर सकें तब मे भी हम उस लग्जरी के पीछे जा सकते हैं। Sixth point, learn finance and investing. हमें अपने मनी को रेगुलर ट्रैक करना बहुत जरूरी है, यानी कि हम हर महीने कितना अर्न करते हैं, उसमें से हमारे कितने खर्चे हो जाते हैं, यानी कि नीड्स की तरफ चले जाते हैं, कितना पैसा हम वांट्स की तरफ एलोकेट करना चाहते हैं, फिर फाइनली जितना पैसा हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो हमें कहाँ करना चाहिए, कौन सी इन्वेस्टमेंट से हमें कितना रिटर्न मिलेगा, हमारा मैक्सिमम टैक्स ऑप्टिमाइज कैसे हो रहा है, जितने भी हमारे लोन्स हैं क्यों ना हम उन लोन्स को पहले खत्म कर दें, जो भी हाई इंटरेस्ट वाला लोन है उसको हमें जल्दी खत्म करने की कोशिश करना चाहिए। तो ये सारी चीजें हमें सीखनी बहुत जरूरी हैं। Seventh point, have a long term view. देखिए, जब भी हम इन्वेस्टिंग से पैसा बनाने की बात करते हैं तो उसमें हमारा लॉन्ग टर्म व्यू होना बहुत जरूरी है। हमें पेशेंस से सीखना पड़ेगा। आप देख सकते हैं जितने भी ये अच्छे इन्वेस्टर्स हुए हैं इन्होंने लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छी वेल्थ बनाई है। हम वॉरेन बफेट, पीटर लिंच जैसे इंटरनेशनल एग्जाम्पल्स देख सकते हैं, इंडिया में भी हम एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। मिस्टर रामदेव अग्रवाल हैं, विजय केडिया साहब हैं, आशीष कचोलिया जी हैं, ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स के आपको एग्जाम्पल देखने के लिए मिलेंगे।
लेकिन आप साथ में ये भी देखेंगे कि ट्रेडिंग से जनरली बहुत पैसा नहीं बनता है, लॉन्ग टर्म में ज्यादा पैसा नहीं बनता है। तो हमें ये ट्रेडिंग और investing में डिफरेंशिएट करना बहुत जरूरी है और लॉन्ग टर्म का व्यू लेके हमें चलना होगा। और मैं समझता हूं कि अगर ये हम सारे स्टेप्स अपने लाइफ में लगा सकें, इंप्लीमेंट कर सकें, तो ये जितने भी हमने पहले पांच मनी ट्रैप्स की बात की उनसे हमें डेफिनेटली छुटकारा मिल सकता है। साथ में हमारा प्रेजेंट के साथ साथ हमारा फ्यूचर भी अच्छा हो सकता है। अब इस टॉपिक से रिलेटेड आपके जो भी सवाल हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम उनको यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स में कवर करने की डेफिनेटली कोशिश करेंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure उनको भी काफी वैल्यू ऐड मिलेगा। और ये चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे से जाके पहले सब्सक्राइब कर लो, फिर बेल आइकन प्रेस करके साथ में ऑल पे भी क्लिक कर लेना, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।